नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। प्रिय विद्यार्थियों, आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन से निकले हुए वैकेंसी के पाठ्यक्रम के ऊपर, जिसमें कि हम हिंदी विषय के पाठ्यक्रम पर बातचीत करेंगे। पाठ्यक्रम पर हम चर्चा करेंगे उससे पहले आप सभी से ये आग्रह करेंगे कि पाठ्यक्रम को देखते हुए आप अपने मन मस्तिष्क में यूजीसी नेट के सिलेबस को भी रखेंगे और देखेंगे कि इस पाठ्यक्रम से और यूजीसी नेट के पाठ्यक्रम में कितनी समानता है। और यदि आप यूजीसी नेट की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे थे या फिर क्वालिफाई हो चुके हैं तो वो पाठ्यक्रम, वो तैयारी आपको इस एग्जाम में कितना सहयोग कर सकती है, ये जरूर आप देखेंगे। इसके बाद आप देखेंगे कि सिलेबस में जो भी टॉपिक्स लगे हुए हैं उस टॉपिक से रिलेटेड आपके पास कौन-कौन सी बुक्स हैं, जैसे हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंद, भारतीय काव्यशास्त्र, पाश्चात्य काव्यशास्त्र, व्याकरण, या फिर जो भी आपके पास हिंदी साहित्य की पुस्तक है वो इस पाठ्यक्रम को कितना कवर कर पा रही है, इसको आप देखेंगे। इसके बाद आप देखेंगे कि इस परीक्षा की तैयारी के लिए क्या आपको कोई कोर्स खरीदना चाहिए, यस या नो, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी हमारे यहाँ मैसेज कर रहे हैं, फ़ोन कर रहे हैं कि सर हम गरीब परिवार से जुड़े हुए हैं, हम कोर्स नहीं खरीद सकते, आप इसकी तैयारी करा दीजिए। जैसा कि आप जानते हैं, मैं हर परीक्षा की तैयारी कराने की कोशिश करता हूं जो भी हिंदी विषय से रिलेटेड होते हैं और जिनमें खुद मैं अभ्यर्थी के तौर पर या फिर चयनित होने के तौर पर आप सभी से चर्चा करना चाहता हूं। वो चर्चा एकदम से फ्री होती है, क्योंकि कोर्स खरीदना और कोर्स बेचना उन लोगों का काम है जो खासतौर से कोर्स बेचने वालों का, जिन्होंने कोई एग्जाम नहीं निकाला हुआ है। आप देखेंगे यूट्यूब चैनल्स पे इतने शिक्षक आपको मिलेंगे जो कि कोई एग्जाम क्वालिफाई कर लिए यूजीसी नेट, तुरंत तो चैनल बना लेते हैं। अच्छी बात है, लोगों को पहुंचाना चाहिए, लेकिन कोर्स बेचने की जहां तक बात है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कोर्स खरीदेंगे तभी इस एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। आपको कोर्स खरीद कर और खुद से सेल्फ स्टडी करना ही पड़ेगा। भले आप हजारों रुपए का कोर्स खरीदें, लेकिन बिना पढ़े इस एग्जाम को आप नहीं निकाल पाएंगे। जहां तक मैं अपना अनुभव बताऊं तो मैं जितने भी परीक्षाओं में सफलता हासिल किया, किसी भी परीक्षा के लिए मैंने कोई कोर्स नहीं खरीदा, न किसी कोचिंग में ज्वाइन किया, इसीलिए मैं फ्री पढ़ाता हूं आप लोगों को। क्या मुझे पैसे की जरूरत नहीं है, या फिर जो मैं समय दे रहा हूं उसको, उसके लिए मुझे कीमत नहीं चुकानी पड़ती है? इंटरनेट है, समय है, लाइटिंग है, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन हमने सोचा कि जो कुछ हमने अर्जित किया है वो उन विद्यार्थियों तक पहुंचे जो दूर दराज के हैं, पैसे जिनके पास कम है, गरीब है, वो कुछ करना चाहते हैं, तो वहां तक मेरी बात पहुंचे और हमारे अनुभव का फायदा उठाएं। क्योंकि हम सेंट्रल यूनिवर्सिटी में नहीं हो सकते या फिर हमारा उस तरीके से कुछ अप्रोच नहीं था, तो मुझे लगा कि ये इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है तो इससे जुड़कर लोगों से बातचीत करना चाहिए, यही मेरा मकसद रहा। तो प्रिय विद्यार्थियों, यदि आप पैसे के अभाव में कोई कोर्स नहीं खरीद पा रहे हैं तो बहुत घबराने की जरूरत नहीं है। इस चैनल से आप जुड़े रहिए, आप अपने कीमती समय को दीजिए और जो चीज़ मैं बताता हूँ उसको एकदम सीरियसली लीजिए। अगर आप याद नहीं रख सकते हैं तो उसको किसी न किसी कॉपी पर नोट कर लीजिए कि सर ने इस चीज़ को बताया हुआ है, क्योंकि मेरा बताना ही आपके सफलता के द्वार तक पहुंचाने के बराबर है। तो इस चीज़ को बिल्कुल आप ध्यान में रखिए। सिलेबस को देखते हुए यूजीसी नेट के सिलेबस को ध्यान में रखिए, आपके पास कौन-कौन सी बुक्स है। कोर्स खरीदना मैं बहुत अनिवार्य नहीं मानूंगा, लेकिन आपका मन अगर कहता है कि मैं कोर्स खरीद लूंगा, मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, तो आप जरूर खरीदिए। लेकिन जिनका भी आप कोर्स खरीद रहे हैं वो किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने में शायद सफल हुए होंगे, लोग कोर्स ऐसे ही बेचते रहते हैं। तो चलिए, ये तो कुछ बातें थी जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण थी, आ, क्योंकि जो कुछ करना है आपको करना है। आप कोर्स खरीद भी लेंगे तो भी आपको अपने से ही पढ़ना होगा। कोर्स बेचने वालों का क्या है कि जो लोग सफल हो जाएंगे उनकी गाथा गाएंगे, और जो लोग असफल होंगे, जिनको वो कोर्स बेचे रहेंगे, वो अगर असफल होते हैं तो उनको पहचानेंगे भी नहीं। लेकिन इस चैनल पर इस तरह की कोई बात नहीं है। असफल लोगों के प्रति ज़्यादा संभावना है सफल लोगों के प्रति कि उनका भविष्य उज्जवल हो और जहां भी वो सफल होते हैं अच्छे से काम करें। तो चलते हैं, बात करते हैं सिलेबस के ऊपर। आप हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पर जाएंगे तो वहां पर सिलेबस एक दिखाई पड़ेगा। कुल उनतीस विषयों का सिलेबस अपलोडेड है। उसमें बारहवें नंबर पर हिंदी है। लिखा गया कि syllabus for the recruitment test for the post of assistant professor college cadre in subject of Hindi. विज्ञापन में भी आपने देखा कि कॉलेज कैडर ब्रैकेट में लिखा गया था, यहां पर भी है। अब हिंदी विषय को कई भागों में बांटा गया है। हिंदी भाषा और उसका विकास, हिंदी साहित्य का इतिहास, इसके बाद बांटा गया है हिंदी साहित्य की गद्य विधाएं और काव्य शास्त्र और आलोचना। ये चार पार्ट्स हैं जो कि आपके सिलेबस को डिवाइड कर, कर दिया गया है। इसमें आप देखेंगे सबसे लंबा जो पार्ट है वो हिंदी साहित्य का इतिहास है। ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि हमने हिंदी साहित्य के इतिहास को पढ़ने के लिए मूल किताबों के बारे में खूब चर्चा की है। एक बार नहीं, दसों बार मैंने वीडियो बनाई होगी, लेकिन हमारी कमजोरी यही है कि मैं थोड़ा स्लो बोलता हूँ, थोड़ा आपको समझाने का प्रयास करता हूँ, यहाँ पर कोई मनोरंजन या फिर मसाले की बात नहीं करता हूँ, तो लोगों तक मेरी बात थोड़ी कम पहुंचती है। लेकिन जहां लोगों तक पहुंचती है वही परीक्षाओं में अपने झंडे को गाड़ते हैं, ये मुझे पूरा विश्वास है। तो कुल चार खंडों में आपका सिलेबस बटा हुआ है। पहला जो खंड है इसमें आप देख रहे हैं कि हिंदी भाषा और उसका विकास है, जिसमें आपको पढ़ना है अपभ्रंश और पुरानी हिंदी का संबंध, काव्य भाषा के रूप में अवधी का उदय और विकास, काव्य भाषा के रूप में ब्रज भाषा का उदय और विकास, साहित्यिक हिंदी के रूप में खड़ी बोली का उदय और विकास। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अपभ्रंश भाषा का और पुरानी हिंदी का जो संबंध है उसको पढ़ना है। फिर हिंदी काव्य में अगर देखें शुरुआती दौर में जो आदिकाल से रीतिकाल तक है, जिसमें कि आप देख रहे हैं कि अवधी हो गया, फिर ब्रज है, फिर खड़ी बोली, इन तीनों भाषाओं का आपको उदय और विकास पढ़ना है। तो जो भी किताबें आप रखे होंगे उन किताबों में ये विषय जरूर आपको दिखाई पड़ जाएंगे। खासतौर से यूजीसी नेट की जब बात करें तो वहां पर एक सारी चीजें आपको दिखाई पड़ेंगी। इसके अलावा आपको पढ़ना है मानक हिंदी का भाषा, मानक हिंदी का भाषा, वैज्ञानिक विवरण, हिंदी की बोलियां, वर्गीकरण, क्षेत्र, नागरी लिपि का विकास, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आपके पास सिलेबस में होगा यूजीसी नेट के, और आपके पास किताबें भी होंगी। नागरी लिपि का मानकीकरण, हिंदी भाषा प्रयोग के विविध रूप, बोली, मानक भाषा, संपर्क भाषा, राजभाषा और राष्ट्रभाषा, संचार माध्यम और हिंदी। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि लगभग 90% सिलेबस आप किस, किससे मिल रहा है, यूजीसी नेट से मिल रहा है। तो आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। जो आप यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे थे उसी तैयारी को थोड़ा कॉम्पिटेटिव हिसाब से करना है, क्योंकि नौकरी वाली परीक्षाओं में थोड़ा सा क्या होता है कि अलग-अलग एज ग्रुप के, अलग-अलग अनुभव के, अलग-अलग तैयारी करने वाले विद्यार्थी एक जगह मिलते हैं। यूजीसी नेट में तो साल दो साल के ही सीनियर्स एक दूसरे से मिलते हैं, लेकिन जब नौकरी वाली परीक्षाएं आती हैं तो आपको देखेंगे कि 10 से 15 साल के जो अनुभवी हैं, हो सकता है कि जब मैं चयनित हुआ था उस जमाने के लोग भी इस एग्जाम में बैठे, क्योंकि ये नौकरी वाला एग्जाम है, इसलिए इसकी तैयारी थोड़ी सी अलग रणनीति के हिसाब से करना पड़ता है। लेकिन अगर आप हाल फिलहाल में 2-3 सालों से यूजीसी नेट के एग्जाम को दे रहे हैं तो आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप टच में हैं। जो लोग ज़्यादा एज गैप में हो गए हैं या फिर बहुत दिनों से एग्जाम नहीं दिए हैं तो उनके ऊपर एक अलग तरीके का मानसिक दबाव होता है, जिसके ऊपर हमने बात भी की कि शादीशुदा होने के बाद आप कैसे तैयारी करें या फिर समय को कैसे मैनेज करें, क्योंकि अनुभवी लोगों के ऊपर काफ़ी जिम्मेदारियां होती हैं, सामाजिक, पारिवारिक, हर तरीके की जिम्मेदारी होती है। तो मैं उनके प्रति तो संवेदना व्यक्त ही कर पाऊंगा, लेकिन उनका मनोबल बढ़ाऊंगा कि आप जुड़े रहिए, अपने भाई के साथ आप जुड़े रहिए। निश्चित तौर पर आप लोग वहां तक तो पहुंच ही जाएंगे, फाइट देंगे आप। आपने बिग बॉस देखा होगा इस बार का, तो एक उसमें दौड़ हुई थी, तो वहां पर 52 साल का एक व्यक्ति और एक व्यक्ति, एक लड़का 25-26 साल का, लेकिन अच्छी स्ट्रेटेजी के साथ 52 साल वाला उस रेस में जीत हासिल किया। तो कोई जरूरी नहीं है कि 26 साल और 52 साल दोनों एक साथ हैं तो 26 का ही जीतेगा। कुछ चीजें होती हैं कंसंट्रेशन की, वही कंसंट्रेशन आपको यहाँ पर बताया जाता है कि आपको कैसे अपने को संयमित करना है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आप लोग समझ गए होंगे कि हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के सिलेबस के अंतर्गत खंड एक में हिंदी भाषा और उसका विकास पढ़ना है, और जितने भी टॉपिक आप देख रहे हैं उन सभी टॉपिक्स को आप ऑलरेडी पहले से ही पढ़ चुके होंगे। आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, बस इस एग्जाम के दृष्टिकोण से अपने को तैयार करने की जरूरत है। मैं आगे बुक्स के बारे में बताऊंगा, अभी टॉपिक्स को हम देख लेते हैं। दूसरा खंड है हिंदी साहित्य का इतिहास।
जो कि बड़ा लंबा चौड़ा है। हिंदी साहित्य का इतिहास, दर्शन, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की पद्धतियां, हिंदी साहित्य के प्रमुख इतिहास ग्रंथ, हिंदी के प्रमुख साहित्य केंद्र, संस्थाएं, पत्र पत्रिकाएं, हिंदी साहित्य का काल विभाजन, नामकरण, ये सब दिया गया, आपको पढ़ना है। ठीक है, इसमें अब आदिकाल के बारे में पढ़ना है कि आरंभ कब और कैसे, रासो साहित्य, आदिकालीन हिंदी का जैन साहित्य, सिद्ध और नाथ साहित्य, अमीर खुसरो की हिंदी कविता, विद्यापति और उनकी पदावली, आरंभिक गद्य और लौकिक साहित्य। यानी आदिकाल को समग्रता में आपको पढ़ना है। अगर आपके पास कोई हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ होगा तो आप आराम से उसको कवर कर पाएंगे। कोई नहीं होगा तो कम से कम एक बुक आप जरूर रखिए, हिंदी साहित्य का सरल इतिहास, विश्वनाथ त्रिपाठी की जो पुस्तक है उसको आप जरूर रखिए आपके बेस को मजबूत करने के लिए। हिंदी साहित्य का सरल इतिहास मैं अपने बीए और एमए के विद्यार्थियों को भी बताता हूं और यहाँ पर भी आप लोगों को मैं बता दे रहा हूं कि ये किताब आप जरूर रखिए, क्योंकि कम समय में आप लिखित एग्जाम की तैयारी आराम से इस पुस्तक से कर सकते हैं, क्योंकि इसमें टू द पॉइंट दिया गया है और ठोस दिया गया है। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं मध्यकाल के ऊपर। भक्ति आंदोलन के उदय के सामाजिक सांस्कृतिक कारण, प्रमुखतया निर्गुण एवं सगुण संप्रदाय, वैष्णव भक्ति की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, आलवार संत, प्रमुख संप्रदाय और आचार्य, भक्ति आंदोलन का अखिल भारतीय स्वरूप और उसका अंतः प्रादेशिक वैशिष्ट्य, हिंदी संत काव्य का वैचारिक आधार, प्रमुख निर्गुण संत कवियों में कबीर, नानक, दादू, रैदास, फिर संत काव्य की प्रमुख विशेषताएं, भारतीय धर्म साधना में संत कवियों का स्थान, कबीर, भक्ति भावना, समाज दर्शन, विद्रोह भावना, काव्य कला, फिर है हिंदी सूफी काव्य का वैचारिक आधार, हिंदी के प्रमुख सूफी कवि और काव्य जिसमें कि मुल्ला दाऊद, उनकी रचना चंदायन, कुतुबन, मृगावती, मंझन, मधुमालती, मलिक मोहम्मद जायसी का पद्मावत, सूफी प्रेमाख्यानों का स्वरूप, हिंदी सूफी काव्य की प्रमुख विशेषताएं, जायसी की प्रेम भावना, लोक तत्व, कथानक रूढ़ी, काव्य दृष्टि, हिंदी कृष्ण काव्य के विविध संप्रदाय, वल्लभ संप्रदाय, अष्टछाप प्रमुख कृष्ण भक्त कवि और काव्य जिसमें कि सूरदास, नंददास, भ्रमर गीत परंपरा, गीति परंपरा और हिंदी कृष्ण काव्य में मीरा और रसखान, इन सबको पढ़ना है। इसके बाद विशेष तौर पर अलग अलग कवियों की जो काव्यगत विशेषताएं हैं जिसमें सूरदास की भक्ति भावना, वात्सल्य वर्णन, हिंदी राम काव्य के विविध संप्रदाय, राम भक्ति शाखा के कवि और काव्य, तुलसी की प्रमुख कृतियां, काव्य रूप और उनका महत्व, तुलसीदास की भक्ति भावना, सामाजिक सांस्कृतिक दृष्टि, लोकमंगल, काव्य दृष्टि। तो ये तो रहा भक्ति काल। इसमें आप देख रहे हैं आदि काल का सिलेबस थोड़ा छोटा है, लेकिन भक्ति काल में आप देख रहे हैं कि लंबा चौड़ा सिलेबस है, यानी कि आप कालखंड को भी विशेष महत्व देके अच्छी तैयारी कर सकते हैं। जब आप लिखित एग्जाम में जाएंगे जो 150 अंक का होगा और इसमें कुल 15 क्वेश्चन होंगे और 15 में हर प्रश्न 10 अंक का होगा, तो 150 अंक का हो गया, ठीक है ना। तो इस तरीके से आएगा। हमने एक नमूना भी पेश किया हुआ था, क्योंकि हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन जो भी एग्जाम इस कमीशन से हो रहे हैं उसका एक पैटर्न बनाया गया है कि पहले स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, फिर सब्जेक्ट नॉलेज बेस्ड टेस्ट होगा, फिर इंटरव्यू होगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि रीतिकाल में किनको किनको पढ़ना है। रीतिकाल के सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य, रीतिकाल काव्य के मूल स्रोत, रीतिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियां, रीतिकालीन कवियों का आचार्यत्व, रीतिकाल के प्रमुख कवि केशवदास, मतिराम, भूषण, बिहारीलाल, देव, घनानंद और पद्माकर, इनको पढ़ना है। फिर रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध और रीतिमुक्त काव्य धारा, रीति काव्य में लोक जीवन, इसके बाद केशव काव्य दृष्टि, संवाद योजना, बिहारी का सौंदर्य भावना, बहुज्ञता, काव्य कला, भूषण का युगबोध, अंतर्वस्तु काव्य कला, घनानंद की स्वच्छंद योजना, प्रेम व्यंजना और काव्य दृष्टि। तो कुल मिलाकर रीतिकाल में आपको मुख्य रूप से केशवदास, मतिराम, भूषण, बिहारीलाल, देव, घनानंद, पद्माकर, इनको पढ़ना है। इसके बाद इसमें आप देख रहे हैं कि यही मेन इसके कवि रहे। आधुनिक काल का सिलेबस थोड़ा सा लंबा चौड़ा है और इसमें विविधता भी है, जिसमें आप देख रहे हैं आधुनिक काल, हिंदी गद्य का उद्भव और विकास, भारतेंदु पूर्व हिंदी गद्य, आधुनिकता, अवधारणा, उसके उदय की पृष्ठभूमि, अठारह सत्तावन की राज्य क्रांति और सांस्कृतिक पुनर्जागरण, हिंदी पुनर्जागरण और भारतेंदु, भारतेंदु और उनका मंडल, उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध की हिंदी पत्रकारिता। इसके बाद इसमें द्विवेदी युग, ठीक है, द्विवेदी युग आ गया, जिसमें महावीर प्रसाद द्विवेदी और उनका युग, हिंदी नवजागरण और सरस्वती। महावीर प्रसाद द्विवेदी का खुद दिया गया इसमें नवजागरण, काव्य भाषा के रूप में खड़ी बोली की प्रतिष्ठा, राष्ट्रीय काव्य धारा के प्रमुख कवि और उनका काव्य, स्वच्छंदतावाद के प्रमुख कवि और उनका काव्य। इसके बाद आता है छायावाद। इसके अंतर्गत आप देख रहे हैं कि छायावाद की सामाजिक सांस्कृतिक दृष्टि, वैचारिक पृष्ठभूमि, स्वाधीनता की चेतना, छायावादी काव्य की प्रमुख विशेषताएं, छायावाद के प्रमुख कवि जिसमें प्रसाद का प्रसाद का जीवन दर्शन, सौंदर्य चेतना, फिर निराला, सामाजिक सांस्कृतिक दृष्टि, प्रगति चेतना, मुक्त छंद, फिर पंत आ गए, प्रकृति चित्रण, काव्य यात्रा, काव्य भाषा, महादेवी, वेदना तत्व, प्रगीत, प्रतीक योजना, फिर राष्ट्रीय काव्य धारा के अंतर्गत पढ़ना है आपको, फिर प्रगतिवादी काव्य और उसके प्रमुख कवि, प्रयोगवाद, व्यष्टि चेतना, इसके अंतर्गत आपको अज्ञेय को पढ़ना है, ठीक है, अज्ञेय की प्रयोग धर्मिता और उनका काव्य, प्रयोगवाद और नई कविता, नई कविता व्यष्टि समष्टि, बोध, मुक्तिबोध आ गए इसमें, उनका समाज बोध, फैंटेसी के बारे में पढ़ना है। फिर नई कविता के कवि, समकालीन कविता, काल संशक्ति और लोक संशक्ति, रघुवीर सहाय को पढ़ना है आपको, जिसमें उनकी राजनीतिक चेतना, काव्य भाषा। फिर कुंवर नारायण को पढ़ना है, कुंवर नारायण की मिथकीय चेतना, काव्य दृष्टि, समकालीन साहित्यिक पत्रिका को पढ़ना है। तो ये टॉपिक थोड़ा सा लंबा चौड़ा भी था आधुनिक काल का, फिर भी इसमें से बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स होंगे जिनको कि आप ऑलरेडी यूजीसी नेट की तैयारी में पढ़ चुके होंगे, बस आपको हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के दृष्टिकोण से पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि वहां पर कंपटीशन थोड़ा अलग है, हट के। अब इसी के अंतर्गत आप देख रहे हैं कि हिंदी साहित्य की गद्य विधाएं, ऊपर हम जो बात कर रहे थे वो काव्य के अंतर्गत थी, अब गद्य विधाओं के अंतर्गत हमें पढ़ना है हिंदी उपन्यास, जिसमें प्रेमचंद के पूर्व हिंदी उपन्यास, परीक्षा गुरु, चंद्रकांता आदि को पढ़ना है। फिर प्रेमचंद युगीन उपन्यास जिसमें गोदान को पढ़ना है। फिर प्रेमचंद के बाद उपन्यास जो है शेखर एक जीवनी, मैला आंचल, बाणभट्ट की आत्मकथा। तो जितने भी उपन्यासों का यहाँ पर नाम आप देख रहे हैं, किसी न किसी रूप में यूजीसी नेट की तैयारी के दौरान आप जरूर पढ़े होंगे। बार बार मैं यूजीसी नेट की बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि वो ऐसा एग्जाम है जो कि हर एग्जाम का मैं बोलूं कि आधार है, वहीं से शाखा में सारे एग्जाम्स निकले हुए हैं। अगर आप यूजीसी नेट की तैयारी अच्छे से कर लेते हैं तो इन परीक्षाओं की तैयारी आप आराम से कर पाएंगे। थोड़ा बहुत अंतर है, जैसे कि यूजीसी नेट में चंद्रकांता नहीं लगा हुआ है, तो थोड़ा सा इसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर इधर बताया गया कि प्रेमचंद के परवर्ती प्रमुख उपन्यासकार रहे हैं, जिसमें कि जैनेन्द्र, यशपाल, अमृतलाल नागर, फणीश्वरनाथ रेणु, भीष्म साहनी, कृष्णा सोबती, निर्मल वर्मा, नरेश मेहता, श्रीलाल शुक्ल, रा, राही मासूम रजा, रांगेय राघव और मन्नू भंडारी। तो ये विशेष तौर से नाम दिए गए हैं, यानी कि इनके उपन्यासों के बारे में पढ़ना है, पात्रों के बारे में पढ़ना है और उपन्यासों की विषय वस्तु क्या रही है, प्रकाशन वर्ष इत्यादि आपको ध्यान में रखने हैं। आगे है हिंदी कहानी, आज इसमें बीसवीं सदी की हिंदी कहानी और प्रमुख कहानी आंदोलन, कहानी और प्रमुख कहानीकार, जिसमें प्रेमचंद और प्रसाद की कहानी कला, प्रेमचंदोत्तर हिंदी कहानी और नई कहानी, संवेदना और शिल्प कहानी के अंतर्गत है। फिर नाटक है, हिंदी नाटक और रंगमंच, हिंदी नाटक और भारतेंदु, जिसमें भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, यथार्थ बोध पढ़ना है। तो संयोग से आप देखेंगे कि भारत दुर्दशा और अंधेर नगरी दोनों नाटक आपके यूजीसी नेट के सिलेबस में लगे हुए हैं। फिर प्रसाद के नाटक चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी को पढ़ना है। फिर प्रसाद के बाद के जो नाटक हैं अंधायुग, आधे अधूरे, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि नाटक में तो यूजीसी नेट के सिलेबस को ही बिल्कुल रख लिया गया है मूल टेक्स्ट के रूप में और नाटककारों के तौर पर। हिंदी निबंध में किसको पढ़ना है? हिंदी निबंध में आपको बालकृष्ण भट्ट, रामचंद्र शुक्ल, चिंतामणि, फिर शुक्ल के बाद के जो निबंध है वो निबंधकार हैं, जिसमें हजारी प्रसाद द्विवेदी, कुबेरनाथ राय, विद्यानिवास मिश्र, हरिशंकर परसाई इत्यादि को पढ़ना है। हिंदी आलोचना में प्रमुख आलोचकों के रूप में आपको रामचंद्र शुक्ल, नंददुलारे वाजपेयी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामविलास शर्मा, डॉक्टर नगेंद्र, डॉक्टर नामवर सिंह, विजय देवनारायण शाही को पढ़ना है। इसके बाद है हिंदी की अन्य गद्य विधाएं, जिसमें रेखाचित्र, संस्मरण, यात्रा साहित्य, आत्मकथा, जीवनी और रिपोर्ताज। यहाँ पर किसी भी अन्य गद्य विधा का नाम नहीं दिया गया है मूल टेक्स्ट के रूप में, यानी कि आपको समग्रता में इस टॉपिक को पढ़ना है। आगे बात करते हैं जो कि काव्यशास्त्र और आलोचना से जुड़ा हुआ है, जिसमें हिंदी काव्यशास्त्र, काव्यशास्त्र का इतिहास, काव्य हेतु और काव्य प्रयोजन, प्रमुख सिद्धांत, रस, अलंकार, रीति, ध्वनि, वक्रोक्ति और औचित्य आपको पढ़ने हैं। फिर भरत मुनि का रस सूत्र और उसके प्रमुख व्याख्याकार जो हैं, फिर रस के अवयव, रस निष्पत्ति, साधारणीकरण, इन टॉपिक्स को पढ़ना है। इसी में रीति, गुण, दोष, तो आप देखेंगे कि यूजीसी नेट में भी आपने इसको पढ़ा होगा। शब्द शक्तियां और ध्वनि का स्वरूप आपको पढ़ना है। इसके अतिरिक्त अलंकार में कई अलंकारों का नाम दिया गया है, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, संदेह, भ्रांतिमान, अतिशयोक्ति, अन्योक्ति, समासोक्ति, अत्युक्ति, विशेषोक्ति, दृष्टांत, उदाहरण, प्रतिवस्तुपमा, निदर्शना, अर्थांतरन्यास, विभावना, असंगति और विरोधाभास। तो ढेर सारे अलंकार हैं और इन अलंकारों पर इस चैनल पर वीडियो भी मिल जाएंगे समझाते हुए भी और नोट्स के रूप में भी। आगे जरूरत पड़ेगी तो और विस्तार से बात की जाएगी। ये तो रहा पूरा भारतीय काव्यशास्त्र। यहाँ से शुरू हो रहा है पाश्चात्य काव्यशास्त्र, जिसमें प्लेटो और अरस्तु का अनुकरण सिद्धांत, अरस्तु का विरेचन सिद्धांत पढ़ना है, लोंजाइनस का उदात्त सिद्धांत पढ़ना है, क्रोचे का अभिव्यंजनावाद, आई ए रिचर्ड्स का संप्रेषण सिद्धांत। इसके अतिरिक्त कुछ वाद पढ़ने हैं जिसमें स्वच्छंदतावाद, यथार्थवाद, संरचनावाद, उत्तर संरचनावाद, मार्क्सवाद, मनोविश्लेषणवाद, अस्तित्ववाद आदि आपको पढ़ने हैं। साथ में उत्तर आधुनिकता भी पढ़ना है। इसके बाद आपको पढ़ना है समकालीन आलोचना की अवधारणाएं, जिनमें विडंबना, अजनबीपन, विसंगति, अंतर्विरोध, विखंडन आदि को पढ़ना है। फिर आधुनिक हिंदी आलोचना और उसके प्रमुख आलोचक हैं, जिसमें रामचंद्र शुक्ल, नंददुलारे वाजपेयी और रामविलास शर्मा, तीन आलोचकों को यहाँ पर पढ़ना है। ठीक है, फिर आपको पढ़ना है मिथक, फैंटेसी, कल्पना, प्रतीक और बिंब। तो आप देख रहे हैं कि कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं है जिसके बारे में आपने पहले नहीं सुना होगा या फिर जो आपके लिए एकदम से नए हैं। आप यूजीसी नेट की तैयारी के दौरान या फिर अलग-अलग प्रवक्ता परीक्षाओं की तैयारी के दौरान इन विषयों को जरूर देखा होगा। बस जरूरत यह है कि अब आपको सब्जेक्टिव तौर पर भी थोड़ा सा मजबूत होना है, क्योंकि जैसा कि हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के विज्ञापन के थ्रू हमने बताया हुआ था कि स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, पहले 100 नंबर के 100 क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट होगा जो कि लिखित होगा, जैसे हम लोग कॉपी लिखते हैं उस टाइप से होगा, 150 अंक का होगा और 10 प्रश्न रहेंगे।
पंद्रह प्रश्न रहेंगे दस दस नंबर के, ठीक है, पंद्रह प्रश्न रहेंगे और दस दस नंबर के रहेंगे। ऐसा हम अनुमान लगाते हैं कि जो भी अभी तक एग्जाम हुए हैं हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन से, वहां पर इस तरीके से एग्जाम पैटर्न को रखा गया है। तो प्रिय विद्यार्थियों, उम्मीद है कि आप हिंदी विषय के पाठ्यक्रम को देख लिए होंगे और देखने के बाद आपके मन में आने लगा होगा कि ये पाठ्यक्रम लगभग मेरा पचास परसेंट तैयार है, पचास परसेंट इस एग्जाम के दृष्टिकोण से हमें पढ़ना है। और आप इस विषय से संबंधित अपने अपनी जो भी बुक्स है उनको अपने टेबल पे रखेंगे, उस हिसाब से तैयारी करना शुरू कर देंगे। तो देखिए, आप सही दिशा में तैयारी करना शुरू कर देंगे और इस चैनल से जुड़े रहिए। लगातार मैं आप सभी को इस एग्जाम से रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में बातचीत करूंगा, रणनीति के बारे में बातचीत करूंगा और जो भी आपके कमेंट्स रहेंगे उसके आधार पे लगातार चर्चा करते रहेंगे। और जो कोर्स होगा एकदम से, कोर्स क्या है ये, जो भी बातचीत है एकदम से निःशुल्क तरीके से फ्री है, क्योंकि हमारा जो उद्देश्य कुछ अलग है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सही चीज़ पहुंचाई जाए। कोई चीज़ खरीद कर या फिर बेच कर ही नहीं पहुंचाई जा सकती है, अगर आत्मीय ढंग से जुड़ाव है तो भी चीज़ें उपहार के तौर पर दी जा सकती हैं। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।